प्रश्न पहला, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की? A B R Ambedkar, B Gopal Hari Deshmukh, C Shri Narayan Guru, D Jyotiba Phule. इसका सही आंसर है डी ज्योतिबा फुले। ज्योतिबा फुले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की। 1873 में महाराष्ट्र में सत्यशोधक समाज की स्थापना हुई। इसे society of seekers of truth के नाम से भी जाना जाता है। धनंजय कीर ने 1974 में Mahatma Jyotiba Phule father of our social revolution शीर्षक की अपनी जीवनी लिखी थी। प्रश्न दूसरा, किस शहर में पर्यटकों के लिए विश्व का सबसे गहरा पूल 60 मीटर गहरा जीप डाइव पूल खोला गया है? A Washington, B Dubai, C London, D Tibet. इसका सही जवाब है बी दुबई। संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में हाल ही में विश्व का सबसे गहरा पूल 60 मीटर गहरा जीप डाइव पूल खोला गया है। यह अंडर वाटर सिटी थीम पर बना पूल सिक्स ओलंपिक पूल जितना बड़ा है, जिसमें 1.4 करोड़ लीटर पानी आ सकता है। इस पूल में खाली अपार्टमेंट, गैराज के अलावा इंडोर गेम्स सुविधा और 80 सीटों वाला रेस्तरां भी है। किसने संदर्भ वार्षिक पुस्तकें इंडिया 2020 एंड भारत 2020 जारी की? A Smriti Irani, B Prakash Javadekar, C Piyush Goyal, D Venkaiah Naidu. इसका सही जवाब होगा प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर 20 फरवरी 2020 को सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने the India 2020 and Bharat 2020 जारी की, जो सरकार के प्रमुख कार्यक्रमों और वर्ष की महत्वपूर्ण घटनाओं पर प्रकाश डालता है। द 2020 एंड भारत इंडिया 2020 वर्ष के दौरान भारत और विभिन्न सरकारी मंत्रालयों, विभागों और संगठनों की गतिविधियों, प्रगति और उपलब्धियों के बारे में विस्तृत और व्यापक जानकारी प्रदान करता है। प्रश्न, भारत के तटीय इलाकों में अक्सर समानांतर रूप में अचानक खड़े होने वाले पहाड़ों की सतत श्रृंखला कौन सी है? A Aravalli, B Satpura, C पूर्वी घाट, डी पश्चिमी घाट। इसका सही जवाब होगा डी पश्चिमी घाट।
पश्चिमी घाट एक पर्वत श्रृंखला है, जो भारत में पूरी तरह से स्थित भारतीय प्रायद्वीप के पश्चिमी तट के समानांतर चलती है। यह यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है और यह दुनिया के जैविक विविधता के आठ हॉटेस्ट हॉटस्पॉट में से एक है। प्रश्न, किस देश की भारत के साथ सीमा नहीं लगती है? A Myanmar, B Bhutan, C Mauritius, D Nepal. इसका सही जवाब होगा सी मॉरिशस। मॉरिशस देश की भारत के साथ सीमा नहीं लगती है। यह औपचारिक रूप से मॉरिशस गणराज्य जापानी राष्ट्र महाद्वीप में महासागर के भीतर छोटे दूरस्थ शुष्क भूमि का एक राष्ट्र विकासशील देश है। इसकी राजधानी पोर्ट लुइस है। निम्नलिखित में से किसे प्रतिष्ठित लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स के लिए नामांकित किया गया था? A Anirban Chatterjee, B Pankaj Advani, C Dutee Chand, D Vinesh Phogat. इसका सही जवाब होगा डी विनेश फोगट। विनेश फोगट वह एक भारतीय पहलवान है। राष्ट्रमंडल और एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान। प्रश्न, राजिंदर सिंह महावीर चक्र एमवीसी के प्राप्तकर्ता थे। ए पहले, बी दूसरे, सी तीसरे, डी चौथे। इसका सही जवाब होगा ए पहले। थर्टी दिसंबर 1949 को वे स्वतंत्र भारत के महावीर चक्र प्राप्त करने वाले पहले प्राप्तकर्ता बने। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक हार्डवेयर नहीं है? A processor chip, B printer, C mouse, D Java. इसका सही जवाब होगा डी जावा। जावा एक वस्तु उन्मुख प्रोग्रामिंग भाषा है जिसे जेम्स गॉसलिंग और अन्य ने सन माइक्रोसिस्टम्स में विकसित किया है। इसे पहली बार 1995 में जनता के लिए पेश किया गया था और व्यापक रूप से इंटरनेट एप्लीकेशन और अन्य सॉफ्टवेयर प्रोग्राम बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। आज जावा को ओरेकल द्वारा बनाए रखा गया है। निम्नलिखित में से कौन सबसे पुराना ख्याल घराना है? ए मैहर घराना, बी इंदौर घराना, सी भोपाल घराना, डी ग्वालियर घराना। इसका सही जवाब होगा डी ग्वालियर घराना।
ग्वालियर घराना को भारतीय शास्त्रीय संगीत में सबसे पुराना ख्याल घराना माना जाता है। ग्वालियर घराने की स्थापना 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में हुई थी। मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल के दौरान ग्वालियर भारत में लोकप्रिय हुआ। मियां तानसेन ग्वालियर से आए पहले और प्रसिद्ध गायकों में से एक थे। घराना का अर्थ परिवार या वंश है। निम्नलिखित में से अष्टाध्यायी किसके द्वारा रचित है? A Kalidas, B Vedvyas, C Chanakya, D Panini. इसका सही जवाब होगा डी पाणिनि। उन्हें भारतीय भाषा विज्ञान का जनक भी माना जाता है। वे अष्टाध्यायी व्याकरण पर संस्कृत ग्रंथ के लेखक हैं। मध्य प्रदेश की किस नदी को भारत की सबसे कम प्रदूषित नदी माना जाता है? A Chambal, B Narmada, C Shipra, D Tapti. इसका सही जवाब होगा ए चंबल। चंबल नदी को भारत की सबसे कम प्रदूषित नदी माना जाता है। लंबाई 1024, क्षेत्रफल एक लाख तैंतालीस हजार दो सौ उन्नीस वर्ग। स्रोत जनपद, मुख यमुना नदी। ग्वालियर घराना हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किस रूप पर आधारित सबसे पुराना घराना है? ए ध्रुपद, बी ख्याल, सी ठुमरी, डी तराना। इसका सही जवाब होगा बी ख्याल। ग्वालियर घराना हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के सबसे पुराने ख्याल घरानों में से एक है। ग्वालियर घराने का उदय महान मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल के साथ शुरू हुआ। कला के इस संरक्षक के पसंदीदा गायक जैसे कि मियां तानसेन, जो पहले अदालत में गायक थे, ग्वालियर शहर से आए थे। यदि बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष और सदस्य का पद रिक्त हो जाता है तो कितने दिनों के भीतर उन्हें नियुक्त किया जाएगा? ए 60 दिन, बी 120 दिन, सी 90 दिन, डी 30 दिन। इसका सही जवाब होगा सी 90 दिन। यदि अध्यक्ष और सदस्य का पद रिक्त हो जाता है तो उन्हें 90 दिनों के भीतर नियुक्त किया जाएगा और यह नियुक्ति शेष कार्यकाल के लिए होगी। संयोजन सेवन सदस्यों में आयोग अध्यक्ष और सिक्स सदस्य, टू महिलाएं अनिवार्य प्लस एक सचिव शामिल हैं। राज्य महिला आयोग की बैठक का समय और स्थान कौन तय करता है? ए सदस्य सचिव, बी राज्य सरकार, सी अध्यक्ष, डी राज्यपाल। इसका सही जवाब होगा सी अध्यक्ष।
अध्यक्ष बैठक का समय और स्थान राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष द्वारा निर्धारित किया जाएगा। आयोग को हर साल दो बैठक करनी चाहिए। दोनों बैठकों के बीच सिक्स महीने से अधिक का अंतराल नहीं होगा। आयोग के सभी आदेश और निर्णय सदस्य सचिव द्वारा प्रमाणित किए जाएँगे। राष्ट्रीय महिला आयोग की संरचना में कितने सदस्य हैं? ए. अध्यक्ष सहित फोर सदस्य, बी. राध्यक्ष सहित पाँच सदस्य, सी. अध्यक्ष सहित सिक्स सदस्य, डी. अध्यक्ष सहित सेवन सदस्य। इसका सही जवाब होगा डी. अध्यक्ष सहित सेवन सदस्य। राष्ट्रीय महिला आयोग में केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त अध्यक्ष सहित सेवन सदस्य शामिल हैं। सभापति एक ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जिसने अपना जीवन महिलाओं के कल्याण के लिए समर्पित कर दिया। सदस्यों को कानून, प्रबंधन, प्रशासन, स्वास्थ्य, शिक्षा, समाज कल्याण से संबंधित केंद्र सरकार द्वारा नामित किया जाता है, बशर्ते कि कम से कम वन सदस्य एससी और एसटी से हो। मध्य प्रदेश में मृगेंद्र नाथ की गुफाएँ पर पाई जाती हैं। A. Raisen, B. Vidisha, C. Hoshangabad, D. Dhar. इसका सही जवाब होगा ए. रायसेन। रायसेन मृगेंद्र नाथ की गुफाएँ मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले में पाई जा सकती हैं। ये गुफाएँ मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले के पाटनी गाँव में स्थित हैं। उन्हें 2009 में मध्य प्रदेश के पुरातत्व विभाग द्वारा खोजा गया था। भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? A. Chhattisgarh, B. Jharkhand, C. Madhya Pradesh, D. Odisha. इसका सही जवाब होगा ए. छत्तीसगढ़। भिलाई इस्पात संयंत्र यह एक प्रमुख सरकार द्वारा संचालित इस्पात संयंत्र है, जिसे सोवियत संघ के सहयोग से बनाया गया था। यह संयंत्र भारत में स्टील रेल का पहला और मुख्य उत्पादक था। विस्तृत स्टील प्लेट और अन्य स्टील उत्पादों का एक प्रमुख उत्पादक भी था। Shri Singaji thermal power project को किस कोयला कंपनी से कोयला प्राप्त होता है? ए. पश्चिमी कोयला क्षेत्र, बी. दक्षिण पूर्वी coalfields, C. Central coalfields, D. उत्तरी कोलफील्ड्स। इसका सही जवाब होगा बी. दक्षिण पूर्वी coalfields. Shri Singaji super thermal power project Madhya Pradesh में खंडवा ज़िले के मुंडी के पास डोंगलिया गाँव के पास स्थित कोयला आधारित बिजली संयंत्र है। यह Madhya Pradesh power generating company limited द्वारा संचालित है। नर्मदा नदी पर स्थित इंदिरा सागर जलाशय से पानी निकलता है।
इस परियोजना का पानी भारत और नेपाल देशों द्वारा साझा किया जाता है। A Bhakra Nangal, B Hirakud, C Ramganga, D Kosi. इसका सही जवाब होगा डी कोसी। कोसी कोसी परियोजना का पानी भारत और नेपाल देशों द्वारा साझा किया जाता है। कोशी बैराज 1959 और 1963 के बीच बनाया गया था और नेपाल और भारत के बीच एक द्विपक्षीय समझौते के तहत बनाया गया था। इसे भीमनगर बैराज भी कहा जाता है। रामगंगा गंगा नदी की एक सहायक नदी है। कण्व वंश की राजधानी थी। A Puhar, B Rajgir, C Pataliputra, D Takshashila. इसका सही जवाब होगा सी पाटलिपुत्र। कण्व राजवंश की राजधानी पाटलिपुत्र थी। वासुदेव कण्व कण्व वंश के संस्थापक थे। कण्व वंश ब्राह्मण वंश था। वासुदेव का उत्तराधिकार उनके पुत्र भूमित्र ने किया था। सुशर्मान कण्व वंश के अंतिम राजा थे। सातवाहन द्वारा कण्व वंश को हासिल किया गया था। संविधान सभा के कितने सदस्यों ने आखिरकार संविधान में अपना हस्ताक्षर किया? ए 299, बी 324, सी 302, डी दो सौ चौरासी। इसका सही जवाब होगा डी दो सौ चौरासी। भारत का संविधान 26 नवंबर 1949 को अपनाया गया था और सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को अपने हस्ताक्षर किए। कुल मिलाकर 284 सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए। काली क्रांति संबंधित है ए मत्स्य उत्पादन, बी कोयला उत्पादन, सी कच्चा तेल उत्पादन, डी सरसों उत्पादन। इसका सही जवाब होगा सी कच्चा तेल उत्पादन। काली क्रांति कच्चा तेल उत्पादन से संबंधित है। पेट्रोलियम खनिज तेलों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए एथेनॉल का उत्पादन भी बढ़ाया जाएगा। इसका संबंध कोयला उत्पादन से भी है। यही काली क्रांति है। पेट्रोल में एथेनॉल को 10% मिलाकर बायोडीजल बनाने का लक्ष्य है। मानव शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन निम्नलिखित में से किस अंग से होता है? ए रक्त, बी फेफड़े, सी ऊतक, डी इन सभी। इसका सही जवाब होगा डी इन सभी।
ऑक्सीजन वायुकोष्ठिका से रक्त प्रवाह में प्रवेश करती है। फेफड़ों में छोटी थैली होती है जहां गैस का आदान प्रदान होता है। ऑक्सीजन युक्त रक्त दिल में लौट आता है। ऑक्सीजन युक्त रक्त को महाधमनी के माध्यम से स्पंदित किया जाता है। बड़ी धमनी जो सीधे हृदय से रक्त प्राप्त करती है। महाधमनी से ऑक्सीजन युक्त रक्त छोटी धमनियों और केशिकाओं तक जाता है। जलवायु आपातकाल की घोषणा करने वाला विश्व का प्रथम देश कौन सा है? A Indonesia, B Iceland, C Ireland, D United Kingdom. इसका सही जवाब होगा D United Kingdom. United Kingdom की सरकार पर्यावरण एवं जलवायु आपातकाल घोषित करने वाली पहली राष्ट्रीय सरकार बन गई है। यूनाइटेड किंगडम के बाद जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला दूसरा देश आयरलैंड था। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है? A printer, B floppy, C mouse, D keyboard. इसका सही जवाब होगा A printer. Output device computer hardware का एक अंग है जो कंप्यूटर से डेटा या निर्देश प्राप्त करता है। यह टेक्स्ट, ग्राफिक्स, टच, ऑडियो और वीडियो हो सकता है। सबसे आम आउटपुट डिवाइस मॉनिटर और प्रिंटर हैं, लेकिन कई अन्य भी हैं। Audio speaker, headphone, projector, G P S, sound card, video card, braille reader, plotter आदि। निम्न में से किस धारा ने मानवाधिकार न्यायालय स्थापित करने का प्रावधान प्रदान किया था? ए धारा 31, बी धारा 30, सी धारा 35, डी धारा 34। इसका सही जवाब होगा बी धारा 30। धारा 30 में मानवाधिकार अदालत स्थापित करने का प्रावधान किया गया है। मानवाधिकारों के उल्लंघन से उत्पन्न होने वाले अपराधों की त्वरित जांच को करने के उद्देश्य से राज्य सरकार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सहमति के साथ प्रत्येक जिले के लिए सत्र की एक अदालत को उक्त अपराधों का पता करने के लिए मानवाधिकार अदालत में करने के लिए निर्दिष्ट कर सकती है।